तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला स्टेप हमारे चुर रहेगा वह में राइट लेक से करना है राइट लेक को हमें आगे लेकर आना है side लेकर जाना है back लेकर जाना है और दुबारा side लेकर आना है दुबारा देखिए front side back side very nice अब हम hands देखते हैं कैसे जाएंगे इसके हमें point करना है left right left right बिलकुल legs के साथ left right left and right legs के साथ point करते हैं लेकर जाना हमें left right left and right इस तरीके से step हो गई हमारा दुबारा देखते हैं left right left right I hope आपको समझ में आगया होगा अब next step हम देखेंगे हमें right leg को आगे की तरफ को आप करना है और फिर पीछे की तरफ को आप करना है आगे और पीछे देखे इस तरीके से और hands कैसे जाएंगे हमारे हमें अपनी feet को touch करना है जब हमारा leg आगे आएगा तो हमें अपने left hand से touch करना है और जब पीछे जाएगा तब right hand से इस तरीके से चलिए अब starting से करते हैं 1 and 2 and 3 and 4 इसको fast करते हैं 1 and 2 and 3 and 4 अब हमें next step करना है next step के लिए हमें पहले right leg आगे रखना है left leg आगे रखना है फिर right leg पीछे रखना है और left leg पीछे करना है again right leg को आगे left leg भी आगे then right leg back and left leg back इसके hands कैसे जाएंगे वो भी देख लेते हैं हमें अपना right hand आगे रखना है left hand आगे रखना है फिर right hand अंदर की तरफ और left hand भी अंदर की तरफ को straight करना है हमारे जो hands है वो बिलकुल legs के साथ जाएंगे right, left, right and left अब इसके बाद जो step है उसमें हमें shoulder move करना है right shoulder move करेंगे हम two times देखिए one and two और shoulder के साथ हमें leg भी move करना है second time जब हम shoulder उपर करेंगे तो हमारा left leg भी उपर होगा इस तरीके से दोबार देखिए one and leg up ऐसे अब हमें left shoulder भी up करना है but only single time और left shoulder up करने पर भी right leg हमारा आपाएगा इसको हम थोड़ा सा jump के साथ करेंगे one and two चलिए अब starting से करकर देखते हैं हम एक बार start it will go like one and two and three and four five and six and seven and eight अब हम देखते हैं यह किस लिरिक्स पर आएगा five six seven go अच पहरा चपा के गुची शुची किते चले हो हम आगे करते हैं हमने यहां तो complete किया था इसके पाद यही से हमेет right leg पीछे ले कर जाना है और फिर left leg पीछे लेकर जाना है दुबारा देखिए एक पर यहां से right leg पीछे और left leg भी पीछे Claudia hands कैसे जाएगे हमारे right leg के साथ right hand back left leg के साथ left hand back दुबारा देखिए right back and left back अब यहां से हमें chest out करनी है single time only one two और इसके बाद हमें wave लेनी है wave हम पहले hand से लेंगे और उसके बाद body wave लेंगे दुबारा देखिए wave शुरू से देखते हैं पर one two three and four four counts में हो गए है अब यहां से हमें अपना right leg आगे लेकर आना है और left leg भी tap करना है दो step लेने हैं हमें right and left और इसके साथ hands कैसे जाएंगे हमारे right hand up जाएगा and left hand up जाएगा legs के साथ दुबारा देखिए एक पर five six seven go one and two अब यहां से जो लड़कियों के लिए step है वो देखिए एक पर hands आपको chin के नीचे लेकर आने है और waist को move करना है right hand हमारा chin के नीचे है और left hand elbow के नीचे देखिए उपर से नीचे और हमें waist को move करना है और लड़कों के लिए हम क्या step ले सकते है side में action करते हुए हमें अपना right knee जो है वो bend करना है और right hand से point करना है दुबारा देखिए one and two last position से करते हैं हम पहले girls वाला step करेंगे one and two and three and four अब boys वाला करके देखते हैं one and two and three and four अब lyrics देखते हैं क्या चाहेंगे इसके गड़ी कारे शीशे याँ वारी ते उत्तो तुसी कर ले ओ अब next step करते हैं हम next step के लिए हमें अपना right leg आगे लेकर आना है दुबारा देखिए right leg आगे और hands हमें roll करने है दोनों hands one and two दुबारा देखिए five six seven go one and two यही से जो leg है वो पीछे की तरफ जाएगा और toe पे land होना चाहिए जो leg है right hand जो है वो leg को point करेगा और जो left hand है वो हमारी waist पर रहेगा अब यहां से हमें knee bend करनी है अपनी right knee bend करनी है और hand भी साथ में move होगा right वाला one and two अब इसके बाद left से हमें shift करना है one, two, three, four and shift लेफ्ट को उठाके right से shift करेंगे हम one and two अब इसके बाद चो step है इसमें हमें wave करनी है हमें अपने दोनों hands ओपर करने है और left की तरफ diagonal से हम start करेंगे wave इसके बाद hands close और right की तरफ diagonal पे wave दोबारा left की तरफ, total हमें 4 waves करनी है लेफ्ट की तरफ एक देन राइट की तरफ दूसरी देन लेफ्ट की तरफ थर्फ एन फोर हमारे कैसे रहेंगे पहले हमें open रखने है फिर हमें cross करने है और फिर दुबारा हमें दो बार open करने है next step की तरफ पढ़ते हैं अब इसके बाद हमें हमें अपने finger से एक box बनाना है square बनाना है और square बनाते हुए हमें अपना right hand उपर और left hand नीचे रखना है देखिए इस तरीके से अब यहां से हम अपना left hand आप करेंगे point करते हुए straight एकदम down again right hand आप करेंगे straight pointed again and down दुबारा करके देखते हैं एक पर box hands left and right अब इसके बाद हम अपना left hand देखिए नीचे से निकाल कर दुबारा straight करेंगे directly ना करते हुए हमें इसे नीचे से अंदर की तरफ से निकालना है और straight करना है दुबारा देखिए एक पर box position left up right up और left अंदर की तरफ से up अब इसके बाद हमें एक jump लेना है आगे की तरफ right leg पे jump लेंगे और left leg up होगा इस तरीके से hands हमें open करने है अब इसके बाद हम यहां से एक turn लेंगे turn अब girls और boys के दोनों के अलग-अलग steps है girls का हम देखते हैं पहले हमें back side पे turn end करना है और hands को ऊपर करके wave लेनी है अब एक बाद boys के लिए देखते हैं turn और यहां से नीचे बैठना है style से दोबारा देखिए 1 and 2 and 3 and 4 यह girls का हुआ आप boys का देखते हैं 1 and 2 and 3 and चलिए अब next step की तरफ बढ़ते हैं girls ने back पे end किया था तो हम यहीं से करेंगे उनके लिए हमें front पे आना है और right side पे एक wave लेना है और left side पे right and left the waves लेंगे हम right and left right and left boys का भी same रहेगा हमें बस यहां से खड़े होना है और wave and wave दुबारा करके देखते हैं यहां से 1 and 2 अब इसके बाद हमें एक slide लेनी है खुद को push करते हो है left side पे हम यह slide लेंगे left leg आगे जाएगा और right पीछे उसको follow करता हुआ skit करता हुआएगा देखे left से step और right skit और जो हमारा right hand है वो push करेगा हमें जोते हैं 1, 2, 3 I hope आपको यहां तक समझ आ गया होगा अब इसके बाद हम अपने left hand आगे रखेंगे और इसे goal कुमाएगे इस तरीके से legs हमारे जाएगे right आगे और left उसको follow करता हुआ toes पे दोबारा देखिए hand के साथ इस तरीके से हलका सा body wave भी लेंगे तो अच्छा लगेगा आगे की तरफ दोबार देखिए 1 and 2 अब एक बार wave से लेते हैं 1, 2 3 and 4 अब इसके पाद जो हम step लेंगे उसमें हमें अपना right hand open करना है straight एक दम and then left hand open करेंगे तो रसा stretch करके करेंगे 1 and 2 दोबार देखिए यहां तक हमने किया इसके पाद right hand open and left hand open leg देखिए हमारा पहले आगे आया था point होके वो भी पीछे की तरफ जाएगा left leg move करना है 1 and इसके बाद हमें अपना right leg जो है वो आगे लेकर जाना है देखिए ऐसे और हलकी सी एक स्केट और आती है left leg से follow करते हुए right leg को और हमें अपना hand swing करके आगे लेकर आना है right hand साथ में दुबारा देखिए 1 and 2 यहां पर हमने end किया अब इसके बाद हमें left leg को bend करते हुए back bend करनी है अपनी और left hand आगे की तरफ लेकर आना है wheel के साथ properly यहां से 1, 2, 3 and 4 अब इसके lyrics देखते हैं अब यहां से next step के लिए हमें legs join करने है then jump open and jump close वहां देखिए jump open, jump close यहां तक हमने end किया था यहां से join करके open and close अब इसके बाद हमें अपना right leg उपर उठाना है आगे की तरफ kick and up hands हमारे आगे से अंदर की तरफ आएंगे दुबार देखिए open, close, up and in अब देखिए open, close, up, in and again open अब इसके बाद 4 counts आपको style करना है style मारना है आप कुछ भी कर सकते है style मारते हुए कोई भी pose कर सकते है walk कर सकते है कैसे अभी आप style कर सकते है एक बार दुबारा से देखते हैं jump से 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, and 8 अब इसके बाद हमें अपनो right leg आगे लेकर आना है और पीछे लेकर जाना है देखिए कैसे करने है आप and back और साथ में हमारा left hand आगे आएगा फिर right hand आगे आएगा देखिए पंच की तरह हमें आगे लेकर आना है अपना hand दुबारा leg के साथ one and two दुबारा देखिए one and two अब देखिए दुबारा करते हैं one and two अब यहां से हमने यहां पर खतम किया अब यहीं से हम अपना right leg आगे लेकर आएगे और left leg भी हमारे right leg को join करेगा और हमें bend रहना है और bend होके उपर की तरफ wave के साथ आपाना है दुबारा देखिए हैं यहां से forward forward bend and up bend and up इस तरीके से one two three and four अगे करते हैं अब यहां से हम अपने right knee को bend करेंगे देखिए इस तरीके से और फिर left knee को भी bend करेंगे ऐसे यह हमें चार बार करना है one and two position देखिए टो पे करना है हमें इसे चार बार one two three and four अब यहां से hands देखते हैं हम कैसे जाएंगे में पहले cross करना है दुबारा cross करना है इसके बाद roll and up दुबारा करते हैं cross cross roll and up लेक्स के साथ करते हैं one two three and four अब लेक्स के साथ देखते हैं हम अज पेरा चिपा के गुच्ची शुच्ची कित थे चलने हो अब यहां से देखिए हमें tap करने है अपना left leg और फिर right tap बारा देखिए यहां पर हमने end किया था यहां से left tap and right tap hands देखते हैं अब हम हमें अपना right hand left towards move करने है और फिर दोनों hands जो है वो right towards move करने है इस तरीके से देखिए leg के साथ करते हैं अब हम यहां से one and two अब इसके बाद हमें अपने दोनों hands घुमाके हमें side position पे आना है हमारा जो left leg है वो पीछे जाएगा और join हो जाएगा दोबार देखिए यहां पर हमने क्या था यहां से roll and turn roll and turn अब इस position पे आकर हमें अपने leg को heel पे रखना है और वापस लेकर आना है दोनों legs जेके करके पहले left heel and back then right heel and back hands देखिए हमारे कैसे जाएगे हमें अपने right hand को दो बार गुमाना है और hand को straight रखना है दोबार देखिए one and two leg के साथ one and two one and two दोबार करते है step को यहां से one, two, three and four, five, six अब इसके बाद यहां से हमें अपनी elbow को back की तरफ shift करना है यानि हम अपनी right elbow को पूरा गुमाएंगे और leg भी हमारा right वाला पूरा गुम के पीछे की तरफ turn करेंगे elbow देखिए इस तरीके से पीछे को hit करनी है and turn लिरिक्स पर देखते हैं कैसे जाएगा यह गटिकारेशी शियावारी ते उत्तो तुसी कर लेओ दोस्तो गर आपको माच चैनल अच्छा लगी और आपको वीडियो से फूल लगी तो प्लीज हमें सब्स्क्राइब करना ना भूलिए दोस्तो आपके सपोर्ट से ही चैनल है जितना भी आगे बढ़ रहे हैं आपके सपोर्ट के वेरे से तो प्लीज एक सब्सक्राइब तो प्लीज एक सब्सक्राइब